तो बहुत सारे उतार चड़ाओं के बात लाइफ में क्या होता है कि सबसे पहले हम थोड़ा सा घबराते बहुत ज्यादा है ठीक है एक चीज क्या होती घबराते बहुत ज्यादा है क्यों क्योंकि हमारे पास experience नहीं है कि चीजें होती ही कैसे हैं बात समझ रहे हैं experience क्यों नह तो इससे निकलना कैसे है, दिखकरते हैं तो हर किसी की मैना, चाहे वो मुकेश अम्भानी हो, चाहे हम हो, चाहे कोई छोटा इंसान हो, हर किसी की लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं, बस एक अच्छा इंसान इसका मतलब यह भी नहीं कि उसके पास पैसा बहुत जादा होना चाह हम जो वल्ड बोलें या फिर जो अपना समाज बोलें उसके दोर रखी कही हैं, उससे हम निकल के कैसे आते हैं, वो चीजे हमको देखना पड़ती है, तो पांच पॉइंट है कोई बताओ कि परस्नालिटी डेवलमेंट का मतलब, क्या होता परस्नालिटी डेवलमेंट का मतल हम एंड तरह आपनी सिक्धिशन से डील कैसे घरते हैं, बिल्कोल, प्रस्ने नेटे बूंखते हैं तो से डील कैसे करते हैं, जो ठर्ड जो होता है, हमारा निचर रहा है, और बात का लर्चान अगर चाहिए, और पूर् Doors, हमारा बिल्कुल तो आते हैं इस बात पर कि personality development का मतलब क्या है और मीनिंग क्या है और हमको इसको कैसे समझना है हम personality development की class में नहीं बेठे हैं मुझे सिर्फ आपको एक चीज़ चाहिए कि मुझे पूरी life जो है वो कैसे grow हो ठीक है personality development में जो main focus किया जाता है वो किया जाता है हमारे corporate world पर ठीक है इसमें द्यान दी जाती है लेकिन हमको उससे एक step उपर जाना है हम इसनी life में कैसे deal करेंगे चीजों को अगर हमने जिंदिगी में deal करना सीख लिया चीजों को यानि कि हमने हर जगह चीजों को deal करना सीख लिया तो क्या point निकल के आई एक good communication skills आपके पास होनी चाहिए एक stunning looks जो है वो आपके पास होने चाहिए ठीक है presentation का तरीका आपके पास होना चाहिए जिससे लोग आपको सुने बास समझ रहे हैं जब हम बोलते हैं तो बोलने के तरीके 50 होते हैं हलो केसे हैं आप हलो केसे हैं तो आपको कौन सुनना पसंद करता है कैसे personality आपके सामने खड़ी है उस पर depend करता है कि आपको सुनेगा कौन ठीक है बास समझ रहे हैं आप तो जैसे लोग हैं वैसे हमको उनके साथ behave करना पड़ेगा तब जाके हमारी बात understand करेंगे सुनेंगे ठीक है तो एक good presentation हो गया ठीक है इसके अलावा क्या के निकल के आया बताओ good communication skill हो गया good presentation हो गया stunning looks हो गया और और एक चीज comments ही हम लेते हैं कि हम be life में कैसे हैं क्या practical हम जी रहे हैं क्या हमें जो अपनी अच्छाईयां गुराईयां हैं वो हमें पता हैं ठीक है जो हमारे goods हैं और जो हमारे bads हैं habits में हम बात करें तो वो क्या में पता है उन सारी चीजों से बनके निकलती है हमारी अच्छी personality ठीक है एक उतार चड़ाओ के जिंदिगी हर किसी गया और एक हम student life की बात करें तो सबसे ज़्यादा pressure हमको यहां पर जहिलना पड़ता है जब हमारे पास degree होती ही लेकिन हमारे पास job नहीं होती है ठीक है तो यह चीज एक बात याद रखना सबसे पहला point जिंदिगी में कोई चीज permanent नहीं है बात समझे रो ना यह धर्टी permanent है ना हम permanent है situation अभी चल रही है वो permanent है हर चीज बदलने वाली है ठीक है तो आज बुरा time time है तो अच्छा भी आएगा अच्छा time है तो बुरा भी आएगा हमें चीजों से deal करना है कि चीजों को जब हमारे साथ वो चीजों हो रही present time में हम उनसे कैसे अच्छे से deal करें उस situation के पर बहुत जाद excitement नहीं मत दिखाओ be normal और जहां हमारे पास बहुत ज़्यादा दोख आता है उस time पर बहुत ज़्यादा sad हो के मत बेठा हो कि life में आप कुछ हो गई है ऐसा नहीं करके बैठना है कि life में कुछ हो गई है क्या हो गया तुमको हो सैलेंद है तुमारी life में कुछ ज़्यादा घट रहा है क्या ठीक है तो क्या होगा हमारे life में हमको ये भी सोचने नहीं चलना है ठीक है तो ये हो गई अब भी एक जैसा नहीं गया इतनी बात में ठीक है वो up down up down situation के साफ से word के साफ से speech के साफ से क्या हुआ है ऊपर नीचे हुआ है तो बात करते ही स्पीच में कि हम कौन से वर्ड पर जोर दे सकते हैं इस ट्रेस दे सकते हैं उस चीज को हमें समझाने के लिए मुझे बताना है I have a good communication skill तो मैं क्या गोलूगा I have a good communication skill तो मैंने किस चीज पर ध्यान दिया communication skill पर मैंने लोगों का ध्यान खीचा कि मेरे पास यह चीज है ठीक है तो हर एक स्पीच में जो हम बात करते हैं जा हम इंटरिव्यू की बात करें अगर हम student point of B से जाएं तो लोग वहाँ पर आपके लिए यह जज करने के लिए बैठें कि आपने पढ़के क्या है वो उनने जज कर लिया पेपर में पेपर में उनने जज कर लिया है अगर आप वहाँ पर पहुंचे हैं एक exam निकालके तो वो जज कर चुके हैं कि आपने पेपर में जो पढ़ा है जो चीज समझी है वो आपने वहाँ पर बता दी ठीक है वो हमने देख लिए अब यहाँ पर मुझे आपको क्या देखना है मुझे आपकी personality देखना है आपका knowledge करेंगे चीजों को वो questions निकल के सामने आते हैं कि आपको एक condition देदी वो पूछेंगे अच्छा इससे आप deal कैसे करोगे अगर आपको पास यह situation है यह चीज खराब है आपने बोला being a civil engineer उनने बोला कि आपके जिले में जो construction work चल रहा है उसमें बहुत ज़्यादा गोटाले है ठीक है तो आप वो पूछेंगे आपको कारण क्या है बताना इस गोटालों के तो पहले तो आपको बता होना चाहिए फिर वो पूछेंगे अच्छा आप अब SDO बनके जा रहे ह तो आप इन चीजों से डील कैसे करेंगे तो इस syllabus में तो नहीं लिखा लिखा है क्या नहीं लिखा ना तो यह हम को पता होना चाहिए कि हम उन चीजों से डील कैसे करेंगे तो वी पैक्टिकल जो हमने life में चीजें देखी होंगी तब ही हम उन चीजों से क्या कर पाएंगे डील कर पाएंगे चीजें समझ में आ रहे हैं के नहीं आ रहे हैं आ रहे हैं जिसको नहीं समझ में आ एक बार हाथ उठा देना ऐसा लग नहीं रहा में को किसी को समझ में नहीं आ रहा तो समझना बहुत जरूरी सलन्द, कभी भी जिन्दिगी में ऐसे नहीं बेठना है, हमेशा आई-कॉंटक्ट बनाके बेठना है मुझे तभी पता चलेगा कि आपको समझ में आरी चीज़े जब आप मेरे से आई-कॉंटक्ट में रहेंगे कभी भी इंटर्व्यू में ऐसे जाके मत बेठ जाना, भगा देगा उठाके, कोई ऐसे तीन चीज़े बताओ, जिससे हम लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, हम इन चीज़ों से निकल पा रहे हैं, हमने तो देख लिया कि इस सब तरसनालिटी डवलम्मेंट के पार् ठीक है, वो चीज़ों दखती है, हम निकल बिल्कुल, बिल्कुल, आभी चीज़ आपने जो बोली ही ना, इस सबसे बड़ी बात आप किसी के भी लेक्चर सुन लो, इसके बाद आपका मोटिवेशनली स्पीकर होते हैं, किसी को भी सुन लो, हमारे पास नहीं होता है, सिर् सिर्फ तीन दिन का काम होता है, कोई आपको अगर मोटिवेट कर रहा है, तो सिर्फ तीन दिन तक आपके अंदर वो एनरजी रहेगी, उसके बाद सब खतम हो जाता है, जो हम नॉर्मल लाइफ जी रहे थे, वैसे हम जीना स्टार्ट कर देते हैं, जो हमारे साथ चल रहा थ तो उससे पहले कुछ चीजे हैं, वो पहले सुन लें, ठीक है, तो अगर अपन बात करें, मेन कॉमन पॉइंट के अगर हम निकल के आते हैं, क्या हमारी लाइफ में ऐसी दिक्कते हैं, जिससे आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं, सबसे बड़ी बात, एक हमारा फियर, ठीक है, है, हैजिटेशन, ठीक है, और तीसरा सबसे बड़ा कारण जो दुनिया में है, वो है, सबसे बड़ा रोग, क्या कहेंगे, लोग, क्या है, सबसे बड़ा रोग, क्या कहेंगे, लोग, ठीक है, बहुत सारे लोगों ने सुना होगा, तो यह जो पॉइंट है, यही सबसे मेन कारण जो चीज है वो है हम कुछ करने जाते हैं, हम समास से ड़ जाते हैं अरे यार ऐसा हो रहा है या हम और कुछ करने जाते तो अरे मम्मी क्या सोचेंगी, पापा क्या सोचेंगी घरवाले क्या सोचेंगी कैसे होगा, समझ रहे बात को तो यहां पर सबसे बड़ा ट्रैब जो है वो यही पर है हम यहीं पर फसकर रहाते हैं अपनी लाइफ़ में कि हमको करना क्या है चीजों को हम समझ olit पाते क्योंकि हमको डर लगा रहता है अच्छा यहाँ वो लोग गलत सोचने है कि ऐसा करेंगे तो वो लोग गलत सोचेंगे भाई जिसको गलत सोचना है वो सोच रहा है तुम क्यों सोच के टाइम खराब कर रहे हो कि वो मेरे बार में गलत सोच रहा है जिसको गलत सोचना है वो सोच रहा है तुम क्यों टाइम खराब कर रहे हो उसके बार में सोच के वो ग हिहां है हर किसी के बारें में आप positive सोचते हो क्या है है आप कि सिघेक क्यों आपको आपकी नजर में हो सकते हो तो आप कैसे हर कि नजर में अच्छा बनना है थीक है आपकी जो personality है आपका जो behavior है उसको समझने वाले एक community पूरी बैठी हुई है YouTube पर हम बात करते हैं 50 टाइप के लोग है जो वीडियो से बनाते हैं हर किसी को हर कोई follow कर रहा है नहीं कर रहा है एक particular audience उनकी है ठीक है जिनको follow करते हैं और उनकी audience उनको देखना पसंद रहती है क्योंकि उनका style उनको पसंद आता है अब कोई तो इतने घटिया लोगों भी बैठे हुए है कुछ तो भी डाल देते हैं हम उनको देख लेते हैं क्यों देख लेते हैं भाई क्योंकि उनको देखने वाले भी पूरी audience एक इस दुनिया में बैठी हुई है अमिताब बच्चन को देखने वाले अलग है सल्मान खान को देखने वाले अलग है ठीक है? तो चीज़े समझने की बात है कि अपने लिए एक community बनी हुई है आप जैसा लोगों को दिखाएंगे वैसा लोग आप में देखना इस्टार्ट कर देंगे और वैसे ही लोग आप से इंटरेक्ट होना स्टार्ट कर देंगे खुद पर confidence होना चाहिए खुद पर भरोसा होना चाहिए कि मैं क्या हूँ दूसरों की बातों से अगर फर्क पढ़ गया तो इसकी कुछ exercise है वो हम स्टार्ट करने जा रहे तो सबसे पहले हमारे आता है stage fear stage fear जो नाम का exercise है वो हम करने जा रहे कि उसको हम overcome कैसे कर सकते हैं तो अभी सबी लोग एक एक करके आएंगे और तीन मिनिट सिर्फ तीन मिनिट अभी मैं आदे घंटे से बोल रहे हूँ पंदरा मिनिट से बोल रहे हूँ आपको सिर्फ तीन मिनिट अपने बारे में बोलना है क्या करना है तीन मिनिट अपने बारे में बोलना है और हम सब को बताना है कि आप कहां से आये हो क्या हो क्या करते हो और आपकी goals क्या है life को लेकर, आप क्या करना चाहते हैं, कुछ आपने life में ऐसा face किया है, जिसमें हमारी बात अभी तक हुई है, और जो चीज नहीं होनी चाहिए, वो भी आप बोल सकते हैं ठीक है, क्योंकि जितना भी भास अट देलू में कुछ नहीं होता, जब तक हम practical करके नहीं देखते हैं बात समझ रहे हैं, तो हमसे खुद से practical करना है, मैं खुद से चीजें करके देखना है, तब जाके चीजें होंगे ठीक है, तो अभी simple सी आज एक surprise है कि हमको तीन मिनिट आके, टाइमर लगा के हम बोलेंगे ठीक है, ना कम ना जुदा टाइमर लगा के हम तीन मिनिट अपने बारे में बोलेंगे, ठीक है तो चलो, मेरा time खतम, आपके start Hello, good morning, सभी को मेरा नमसकार में राहूल आस्केल, में 10 में 86.33% बनाया था, उसके बाद मैंने डिप्लोमा किया है डिप्लोमा 11 कर लिया था, उसके बाद में मैंने सोचा कि डिप्लोमा करना चाहिए तो फिर 11 करा कुछ फाइदा निरा में को, फिर डिप्लोमा में गया डिपलोमा किया मैंने पोलो टेखनिक जहभवा से वहां से तीन साल रहा मैं होस्टल में होस्टल में रहने के बाद मैं मैंने यहां पर एड् utan लिया बिटेग में बिटेग करा और अभी चल रहा है ठ़र्ड यर बिटेग रर्निंग में चल रहा है और सोचा कि कुछ करना चाहिए, तो मैंने प्रावेट जोब भी की थी नहरु विवा केंद्र में, कुछ हो नी रहा था मेरे से, तो सोचा कि मैंने सरकारी जोब चाहिए, सरकारी जोब चाहिए, तो मिनका कुछ करके तो दिखाना है घर वालोगों, तो फिर यहां पर तो यह चीज अपने अंदर कॉन्फिडेंस होना चाहिए अपनी चीजों की वेल्यू करना अपन कोई सीखना है कि मैं कुछ ना कुछ वेल्यू रखता हूं ने इतना चीजे कर किया है मैं को गुमने का भी बहुत है तो गुमने का अइसे बता हैं सिर श्टाट करो हैं हलो फ्रेंड्स जैसा क्या आप सभी लुक जानते हैं मेरा नाम संजर रजक है And I have completed my graduation, sorry diploma from now Ingenniend, Diploma College. Polytechnic College, that's a government college and it's a very good diploma college in over MP and now I am pursuing engineering in IET DABB तो मेरा 3rd year चल रहा है और मैं यहाँ पे non-tech पढ़ने आता हूँ और तो यह कोचिंग का माहूल है यह एक नमबर बढ़िया है मतलब जो टीचर है यहाँ पे जैसे की सागेट सर होगे भबदीप सर होगे है ना बहुत अच्छे टीचर है बबदीप सरकातों मैं बहुत बड़ा पैन हुए ना तो और यह मेरा मतलब यह केरियर है जहां से मैंने यह सब किया है एजुकेशन कहां से किया है और यह चल रहा है अभी है ना और मेरा अल्टिमेट जो गोल है अभी तो मैं गेट देने वाला हूँ और यह SSC भी दूँगा ब्यापम भी दूँगा जितने भी एग्जामें सब दूँगा है ना जो अल्टिमेट गोल है मेरा वो MBA करना है है ना तो हम लोग को यह चीज समझनी चाहिए कि हम लोग कैसे जो हमने सोचा है वो कर सकते है ना तो इस चीज को करने के लिए हमें सबसे पहले तो पैनिक नी करना है और किसी भी चीज को हमें पाने के और मेरे लाइब में कुछ चीजी यही है, जो मैं अप लोगों को सियर करना चाहता हूँ, यह टाइम था, अप्रोक्स 2020 का, दिसेंबर का, जब मैं पास आउट हुआ था, डिपलोमा से, तब मेरे दर केंपस आया होता है, L&T का, तो मैं, उसका रिजल्ट तो एक मही एक साल ब पाया था, 0.4 माक से में रहे था, तो आइटी में जब आडविशन मिला, तो मैं को बहुत गंदा लगा, मैं बहुत रोया, मैंने सोचा कि एक कॉलेज अच्छा नहीं है, मेरी एक एक में अच्छा नहीं है, मेरा कुछ नहीं हो पाएगा, दिमे-दिमे करके मैं सर रिसान हुए, एक टाइम बाद सब मने साथ चोड़ दिया था, परेंट्स के लावा, क्योंकि सर वो भी अपनी प्रिपेशन कर रहे थे, बहुत से लोग ऐसे थे, यो कंटिनू साथ देते रहे, फिर अचानक से L&T का कॉल आता है कि तो मारा सेलेक्शन हो गया है, तब मै और कन्फीज हो गया, कि हम में ड्रॉप कर दूँ, ये कॉलेज ड्रॉप कर दूँ, कि L&T जॉइन कर लूँ, ये सब सोचता रहा, तो सर इतनी गंदी आलत हो गई थी, कि जो भी है, अब इस स्टेज पे हूँ, बहुत, जब मैं इन दोर आया जबसे, हैना, तो मेरी अधने देन निकले है, जो आथ महीने निकले है, मैं ना तो सो पाता था, चैनसे, ना खा पाता था, कुछ भी नहीं कर पाता रहा, तो हमें ये नहीं सोच, बुरा बक्त है, तो अच्छा बक्त भी आएगा, बस प SOUNDपरेसे हैं, कोई भी चीज अचीच करना चाहते हो, तो हम हमारे भी 100 माक्स आएंगे वो दो घंटी पड़ता है अगर नमें गंटी पड़ते हैं तो अगर मुझसे चार गंटी जाद पड़ने लगे तो हमारे माक्स आने लगेंगे हाइड वर्क प्रेक्टिस कंसिस्टेंसी इस दख की आप सक्सिस मैं तो यही बोलूंगा एंड इसे क मेरा डिप्लोमा खतम हुआ तो मैंने फिर आईएटी में अडिमिशन लिया वैसे आपने जो बताया मेरे साथ भी वेसा ही हुआ है कि मैंने एस जी इस का गोल्स हेड किया था और मैं भी कुछ ही पोइंट से रह गया था क्योंकि मेरे 8.0 CGPA थे अपने डिप्लोमा में फिर म कोलेज लाइफ को जीते हैं फिर उसके बाद अपन प्रिप्रेशन आएंगे थर्ड येर से तो लाइफ में काई ना काई कोवीड की वज़े से थर्ड येर मेरा पूरा स्पोईल हो गया मैं घर पे रात तो मुझे बहुत वह लगा कि चलो अलग ही चले गए ते पूरे तो उस टाइम पर मैंने थोड़ा सा प्राइवेट जोब की तरफ देखा मैंने इंटर्शिप करी काई टेक वेल्यूएशन करके कमपनी है उसमें एक वेल्यूएशन इंजिनियर चे साथ मही ने महीं काम किया फिर उसके बाद वापस जब में इंदोर आया तो मैंने सोचा कि अ आपर मेरा थोड़ा सा इंटरेक्शन जो हुआ है जूनियर इंजिनियर एक्जेगुटिव इंजिनियर असिस्टेंट इंजिनियर इनके साथ में थोड़ा सा इंटरेक्शन हुआ वो लोग आते हैं वो कैसे बिहेव करते हैं कोई जो ठेकेदार है वो कोई कंस्ट्रक्शन उनके उपर उनका क्या इफेक्ट रहता है, इंपेक्ट रहता है, वो कैसे काम करवाते हैं, उनका जो तरीका है, जो डब्लियू आड़ी, जो है राजस्तान का, वो हाँ पे था, तो मैंने उनका इंट्रेक्शन वगरा देखा, तो मुझे लगा, महासे में थोड़ा इंस्पा थोड़ा सा जो एजर डिजाइन था उसके हिसाब से काम नहीं किया, और हमने काम कर दिया थोड़ा सा हमारे हिसाब से, प्रिक्टिकली, तो वहाँ पर यह हुआ कि उनने हमको बोला कि यह जो आपने काम किये पूरा गलत है, इसको वापस से आप डिस्मेंटल कीजिए, आपन भी एकर सकते हैं, तो फिर आपस में इंदोर आया और मैंने फिर नेविगेट इस्टूट जोइन किया, इसके अलावा मेरा अभी तक का मैं फाइनल एर में हूँ आईटी में, यह मेरा अकेडमिक्स है, यह इंटर्शिप अगरा है, अब मेरी होबी के बारे में आपक इसमें जादा इंटर्श्ट है मेरा, जसे नोन टेकनिकल सब्जेक्ट होगा इनमें भी, और सीविल से भी रिलेटेट अच्छा है, सीविल से एक्सपीरियंस भी है, और इंटर्श्ट भी आता है पंड़ने में, सीविल के सब्जेक्स जो हैं बहुत प्रेक्टिकल ही हैं, तो शुरू से इंटर्श्ट था कि सीविल से ही, तो भी डिप्लोमा भी हो गया, भी भी होने वाली है, बस अब एक ही चीज का है कि बस जल्दी से जल्दी लाइफ में कुछ सेटल हो जाएं कोई अच्छी सी गवर्मेंट जोब मिल जाएं जूनियर इंजिनियर की, चाहे हो एसे सी हो, व्यापम हो, आर अर भी हो, तो यह बस की अब लास्ट एक ही गोले लाइफ में कि जल्दी से जल्दी कोई अच्छी जोब मिल जाएं तो लाइफ में सेटल हो जाएं, थेंक्यू सर। अला दोस्तो, बड़ मॉर्निंग, सबसे पहले मेना नाम बताना चाहूंगा मैं, मेर नाम अक्षे नरगावे है, और मैं बड़वानी से बिलंग करता हूं, और मेरी अकेडिकल लाइफ की बारे में बता हूं में, तो मैंने अपना बी किया है, सिवील से, सिरी रेशनल इस् इस पूल इमने लाइफ के बारे में बता हूं मैं, तो इसकूल लाइफ में मैंने इस्पोर्ट सम्ब भत रुशी डिती थी मुझे, तो एंसे से जोइन किया था मैंने, एंसे से में अगरा भी किया था जहां पर मुझे आर्मी में अर्मी के के हर एक बंदों से मिलने का हमको अलाव किया था कि यहां ठीक, आप यहां पर रहिए और उसके साथ कुछ लोगों और भी बंद्या थे हमारे, तो हुआ कि पहले ही दिन हमारे अच्छी सुता ही हो गई, जो कि कि किसी बंदे ने कुछ बोल दिया था और उनको लगा कि हमने बोला है तो हमें ही अच्छ कुछ चीजे सिखने भी मिली कि एक तो आप डिसिप्लेन में अच्छे से रहिए आप लोगों को कैसे बात करना चाहरे है वह आप बहुत इपेंड करता है मजाग मस्ती चलती रहती है पर कुछ चीजे होती है कि आप एक एडिया पर्टिकुलर लेता है कि हम कहां पर बोलना से कुछ ती वगरा भी सीखी और इस्टेट लेवल पर इंदोर में भी आया था यहां पर भी फर्स्ट पोजीशन पर था उसके बाद आगे-आगे बढ़ने की और कोसिस कर रहा था पर हुआ कि कुछ अबेद वगरा खराब होने के कारण वापस छोड़ना पड़ा उसके ब अच्छा होता है कि इसे मेंजमेंट करना वह अच्छी चीज़ होती है उसके बाद और बड़ी लाइफ बढ़ती चलती गई उसके बाद देखा कि यार आगे करना है कोई फिक्स नहीं था कि गोल क्या करना है ठीक है फेमेली से भी पापा वगरा भी टीचर वगरा थे उन्होंने भी कुछी सिखे बले कि यार कुछ करना है तो अगे बढ़ने के लिए अपने आपो कैसे बढ़ेगा तो सोच में पड़ेगा कि करूं क्या आप में तो सोचा कि ठीक है जो पर्टिकुलर्स डिसाइड करते हैं तो वह स्टाइट किया मैंने कि यार अब क्या कर र यार नहीं हमें मुझे कुछ करना चाहिए तो उसके लिए मैंने डिसाइड कि करूं कि अवेले दो मैंने डिसाइड दॉत जोड़ी है या तो एक जोब करूंगा या खुद का विजनेस खुलूगा उसके लाब कुछ नहीं करूँगा चोंकि यदि किसी का अंडर काम करता ह प्रावेट जोब करता हूं तो कितना कमा पाऊंगा एक साल में कम से कम 20,000 पर दो तीन लाग चार लाग पाज लग दस लाग तक मास पाऊंगा उसके बाद डिसाइड किया किया मैं यदि इस चीज फिल्ड में घुषता हूं दो फिल्ड चूश की रिएक ते बिजनेस में और प्रावेट में देखा है कि यार बिजनेस में क्या करिया किया जा सकता है कि अच्छी एक वो कर सकते हैं अपने आपको डेलब कर सकते हैं यदि अपने बिजनेस में अच्छा माइन के सेट अप किया तो आप एक दो करण रुपया एक दो साल तीन साल पांस साल में अच्छी सक्मा सकते हो तो यह दो चीए सोची रखी है मैंने कि आगे क्या करना है ओके थेंकियो तो पहला इंडिविजियल सबको बताना है डर किसको लग रहा था हाथ कड़े करें एक तो तीन चार्ट गवरार टाइप की नहीं है थोड़ा सा दिल में धरकने तेज हो रही होंगी यह सारी चीज़ें हो रही होंगी क्यों होता है है मैं बिल्कुल एक चीजह की अई है एक चीजह को की आने सबसे बड़ी बात करते हैं तुम्हारे रोटीन है तो बहुत सारी गलतियां भी जो की है पहले उस पर डिसकस करते हैं, क्या क्या गलतिया यहां पर हुई है, जो नहीं होनी चाहिए थी, ठीक है, बहुत सारे लोग थे, जैसे कि आप थे, आप मेरे कोई देखे जा रहे थे, यहाँ पर अकेले में तो था नहीं, बात समझे न, यहाँ पर पूरे जितने भी लोग हैं, सब से बात करनी है अपन को, सब बैटे हैं यहाँ पर, तो एक किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर फोकस क दूसरी बड़ी बात, कभी भी ऐसे ऐसे बात नहीं करनी है, यहाँ देखना, वहाँ देखना, यह सबसे गंदी अदर्फती, यह क्या देखाता है, अंडर कॉन्फिदेंस, आप कॉन्फिदेंस हो ही नहीं अपनी बात को लेके, तब तो आप नहीं रिप्रिजेंट कर पा ही, आइस नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि आप सच नहीं बोल रहो हो, तो आप नहीं करना है, दूसरी बात क्या था, कि बहुत सारे लोग आके ऐसे खड़े हो गए, अब देखना, एक चीज समझने की कोशिश करना कि, हमारी बॉडी लेंगवेश जो होती है, वो हमारे shrink होनी चाहिए हमारी body language हमारे शब्दों के साथ जो हम बोल रहे हैं वही energy ऐसा नहीं होना चाहिए हमारी मूँ से कुछ और energy निकल रही है हमारी body कुछ और ही represent कर देए ठीक है? कैसा लगेगा? अब मैं ऐसे खड़े हो जाओ फिर hello, क्या कर रहे हो? नहीं लगेगा न? hello क्या कर रहे हो? तो वो उस चीज में flow में भी ला सकता हूँ, ठीक है? तो आपका जो body language है वो हमेशा क्या होना चाहिए? सिंक्र में होना चाहिए, उपर से नीचे तक आपकी शब्दों के साथ आपकी जो body language है वो भी बात करनी चाहिए, ठीक है? आपके हाथ हो गए, आपकी body का posture हो गया हर एक चीज आपके शब्दों के according जानी चाहिए समझभारी बात? ठीक है? तो इसको सबसे पहले improve करना है इसको improve करने की तरीके क्या-क्या है? simple सा 5 minute 5 minute की exercise है आपको अपने घर पर एक mirror लाना है ठीक है? थोड़ा सा बड़ा लाईए जिससे आपकी personality कमसों में यहां तक आपको देखे ठीक है? और उसको ऐसी जगह पर लगाईए आप दीवाल पर कि जहाँ पर आपकी height की according आप यहां तक देखें, setup हो जाए पूरी तरीके से और उसके सामने 5 minute कुछ एक topic लेके daily बोलने की कोशिश करना है ठीक है? daily का यह routine होना चाहिए daily का में routine बोलना चाहिए एक बात याद रहना, सिर्फ पढ़ने पढ़ने से आपके ना exam निकलेंगे ना कुछ होगा बाद समझ रहो? आपको चीजों को अलग अलग तरीके से be practical रहे के चीजों को समझना है life को समझना है सिर्फ पढ़ने से exam निकलता हो तो आप क्यों depression में चले गए चीजों को लेके? क्योंकि आपने life को कुछ देखा ही नहीं था जहां तक मैंने आपको बात समझी है तो आपने जिन्दगी नहीं देखी थी आपने सब एक चीज़ देखी थी कि मैं को किताबें पढ़ना है किताबें पढ़के मुझे क्या करना है exam correct करना है वो मुझे पता है किताबें अगर मैंने रट ली तो मेरे एक job लग जाएगी और मुझे सारी चीज़ें मिल जाएगे तो ऐसी चीज़ें किताबें मैं नहीं लिखी रहती है या तो आपको जिन्दगी सिखाती है या भहुस सारी novels आती है ये सारी चीज़ें आपको सिखाती है ठीक है अब पढ़ने से भी कुछ नहीं होता बी पेक्टिकल एक ही चीज़ें करना पड़ेगा क्या हमको खुद से करना पड़ेगा तब ही हम चीज़ों को समझ पाएंगे ठीक है तो एक तरीका का सिंपल से हम देखें क्या होना चाहिए सबसे पहले अपनी पोस्टर जो हो है ठीक है कि हमको अपने आप पर भरोसा ही नहीं है या फिर खरे हो रहे तो बहुत स्टाइल से खरे हो तो आप जब खरे हो रहनों तो फिर आपकी वोड़ी दिखनी चाहिए कि आपने जान पूछ के हाथ डाले ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आपने under confidence में आके आपको दिक्कत हो रही है आपने इसलिए यहाँ पर हाथ डाल लिए ठीक है जिम मैं कि अच्छा मुझे हाथ चलाना ही नहीं पड़ेगा तो मेरे हाथ गंदे नहीं दिखेंगे फिर वह confidence दिखना चाहिए अच्छा ख़र रहे है न ठीक है दिख रहे है ठीक है तो वो चीज होनी चाहिए बोडी के अंदर कि आपकी बोडी पूरा shrink में हो चीजों को लेके चाहे वो शब्द हो चाहे हमारी बोलने की पिछ हो अगर हम बहुत जादा तेज बोलेंगे और हमा हम करते हैं वो हमको करना है एक सिंपल से एक्जामपल लेते हैं कि हम मूवियां देखते हैं ठीक है मूवियां देखते हैं तो कोई रोता है तो हम रोने लगते हैं आता है न सीन जहां पर आपको रोलाद के चला जाता है वो सामने वाल एक्टर और कहीं ऐसा आता है कि वो हस करते हैं जो निकल के आते हैं हमारे अंदर से जो एक्टर एमोशन हम को दिखाता है वो हमको मजबूर कर देता है आपके अंदर वो energy वो डाल देता है जिससे आप क्या करते हैं उसकी energy के हिसाफ से ढलने लगते हैं बास समझ रहे हैं आपकी body भी उसी के हिसाफ से react करने लगती है ठीक है अगर वो रो रहा होगा तो आप भी उदास बनके बैठ जाएंगे क्य किया उसने वो energy उसने अपने अंदर से निकाल के आपके अंदर डाली है वह साउंड के माध्यम से होता है वो music क्यों दिया जाता है music हमेशा यही काम करता है हमारे senses जो होते हैं सबसे बड़ी वाद impact सब यहीं चीजियों का है हम एक चीज तो देख रहे हैं दूसरी feel भी कर रहे है और तीसरा एक और उसने अपनी जो इंद्रियां है उसमें से एक include कर ली वो हमको sound भी वैसे ही सुना रहा है तो पूरा का पूरा माहौल ऐसा बना देते हैं कि आपको उस माहौल में ढ़लना पड़ता है और वही हमारी life का क्या होता रोमांच होता है ठीक है जैसा अगर उसने किया और हम उसको मज़े नहीं आया उस चीज में तो अपन मानेंगी नहीं कि उसने कुछ किया बाद समझ तो चीजों को हमेशा वही चीज हमको रखनी है कि जब हम यहाँ से खड़े होके जब हम energy कोई deliver करते हैं तो सामने वाले तक वह energy पहुंचनी चाहिए और उस वे में पहुंचनी चाहिए जिस वे में हम बोलना चाहते हैं हम उसको deliver करना चाहते हैं ऐसा नहीं कि हम कुछ बोल कर बाएंगे practically तीन से चार चीजे exercise हैं जिस पर हम बात करें जो आपको करना है अपनी life में ठीक है एक बहुत simple सा question है जो मुझे आप से पूछना है ठीक है और उसको अगर आपने समझ लिया अगर इस question को आप लोगों ने समझ लिया life में तो मैं guarantee दे रहा हूँ आपकी life बहुत simple हो जाएगी अगर इस question को समझ लिया तो आपकी life बहुत ज़्यादा simple हो जाएगी आज से ठीक है किसी ने भगवान को देखा है किसी ने देखा है एक भी एसा इंसान जिसने भगवान को देखा नहीं है महसूस किया है महसूस किया है ठीक है देखा नहीं है न फिर केसे महसूस कर लिया कोश्चन तो एगी है न ठीक है आपने भगवान को नहीं देखा है लेकिन आपका विलीव है कि आप मानते हैं कि भगवान है आप मानते हैं भगवान है क्यों एक चीज पॉजिटिव थिंकिंग नहीं है वो पावल जिए को आपको पॉजिटिव थिंकिंग तब मिलेगी न है जब आपको कोई बता रहा हो और सारी चीज़ में तो सिर्फ इसनी बात कर रहे हो कि आपको जब जिसको चीज़ को आपने देखा ही नहीं कुछ नहीं किया तो आप कैसे मानते हैं कि वो चीज है कि बिल्कुल लेकिन वो बिलीव आया कहां से बिल्कुल गटी वरसें वो इसके दोस कर रहे हैं या उसके दोस्त कर रहे हैं उसके खार में अब लोगों नहीं कि जब आयाटी में नहीं हुआ पता भी नहीं हो सकता है भगवान है ठीक है नहीं है इनर्जी आती कहां से और 7 cm से प्रास्वाने जिंद्धकी शुरूत हो रही थी तो मेरी मेरी मान में बताना की पहीं चीज होती है जो इस संशार था आ रही है जैसे मम्मी ने विस्तर से उठाये नहलाद हो जाया और मंदर में जाके बिठाल दिया बेटा इनकी प्रात्ना करो ये भगवान है वहां कोई नहीं था वहां एक मूरत पड़ी हुई थी एक पत्थरी मूरत थी एक कुछ फोटोस रखे हुए थे लेकिन हमको क्या ब है और वहीं आप फील करना कि आपको फील हो जाएगी चीजे अगर हम बोलते हैं चार्ण नहीं कर रहा है एक चीज समझने के कोशिश करना वो आपका बिलीब सिस्टम कर रहा है आप एक चीज हमने देखिये कि कोई एक गाव में अपन जाते हैं कोई अपने पोजियोव होत कुल देपतर इसको बोलते हैं कोई उनकी पूजा कर रहा है उसको उन पर बहुत तगड़ा विलीव है ठीक है हमारी समाज में इतने सारे वो हैं हम बात करें कि धर्म की अगर बात करें तो हिंदू, मुश्लिम, सिख, इशाई और गौधियम ठीक है इतने धर्म हम फोलो करते ह अभी के देट में ठीक है और भी बहुत सारे हैं लेकिन अभी जो मेज़र धर्म है वो यह हम फोलो करते हैं तो अब उनने एक डेफिनेशन दी दी मुहमद जो थे उनने एक डेफिनेशन दी कि अल्ला नाम की कोई चीज है जिसको ना हमने देखा है और ना कोई उसका रंग कुछ भी नहीं है अब उनने तो एवी डेफिनेशन दी हमारे हिंदू पौरानिक में बताएगी के भगवान ऐसे होते हैं किशन भगवान है राम भगवान है यह है वो है उनने तो सीधी सीधी बाद बोल दी कि ऐसा कोई है इनरजी है जो सब कर रही है ठीक है उसका रंग है ना रूफ है ना कुछ है सभी बात है उनने यहीं बुला है कि उनके कोई भगवान नहीं है उनके कोई मूरत नहीं है कुछ नहीं है ठीक है वो विलीव सिस्टम में से कैसा कोई है जो यह कर रहा है ठीक है हमारे ईशा मर्शी पैदा हुए ठीक है उन्होंने चीजो को बताया कि अच्छा यसी चीज़ां होती है वो होती है तो वो चीज़ां हो रहेंगे तो अगर हम डेफिनेशन निकालने जाएंगे तो सब यही निकलती है कि जो उस टाइम का महान व्यक्ति रहा है चाहे हम किष्णी जी की बात करें किष्णी को कैसे देखते हो यार उसके जितना टेलेंटेड बंदा इस दुनिया में पैदा नहीं हुआ बात समझ रो उसने जहां बिजनिस किया तो हिला के रख दिया पूरी दुनिया को गड़ भी बनाया तो उनने जाके कहां बनाया गुजरात बनाया चारों तरफ से पानी एक जगह से निकलने का रास्ता थी बुद्धिमान उनके जितना बुद्धिमान इस दुनिया में पैदा नहीं हुआ तो जो इस सदी के महान इंसान थे उनको क्या बना दिया हमने भगवान बाज हमारे बाबा हैं जिनको हम कूझ रहें सिर्फ उसी चीज़ों के वज़े से नहीं कि वह एक पैगंबर नहीं देखा है तो हमने अपने आपको तो देखा है तो हम अपने आप पर भरोसा क्यों नहीं करते हैं कि हम कर सकते हैं बात समझ रहो जब भगवान को हम इतने यकीन की साथ मान सकते हैं कि भगवान है जो यह सारी चीज़े चला रहा है तो अपना को तो खुद से करना है व तुमको निकलना तुम निकल के आये ना । अगर तुम reduce it is तो स्र्फ एक चीज होना चाहिए अपने आप अपको बहुत जादा आप यॉज़ा रहे च्छारा को एक चीज्हमने को दुनिया को क्या करना है और जए कर ना है समझ रहे हैं बात को अपने जो भी परसनालिटी जिसको आप फॉलो करना चाहते उसको फॉलो कीजिए ठीक है वो क्या कर रहा है उसकी lifestyle क्या हो कैसे रहता है उन चीजों को समझने की कोशिष किझे वो कैसे होगा observation से कैसे होगा observation से एक बहुत सिंपल सी टर्म है बोलने के लिए लेकिन यह आसानी से होता नहीं है मा समझ रहो अब भूस सारी चीज़ें यहीं होंगी कि आप डेली आ रहो इस class में आपको ऐसी कई नई चीज़ें दिख जाएं यह आपने कभी देखी नहीं होंगे क्यों नहीं देखी क्योंकि observation थाई नहीं हमने देखनी कोशिश की नहीं हमारे पास जो लिमेटर चीज़े हैं जो हमको जरूरत हैं हमने सब वही देखी लेकिर observation यह बोलता है कि आपको जहां जा रहे हैं हर एक चीज़ को देखना है इंटर्वी भी इसके फायदा उठाते हैं आप कहीं जाते हो पूछ लेते हैं अच्छा है यह आपर कुछ लगा था आपने देख क्या है क्या लिखाता उस पर बाहर एक notice word लगा है उस पर क्या लिखा है पूछते ना यह सारी चीज़ें क्यों पूछते हैं वह आपको जान कि आपने जो अपने लाइफ में कर रहे हैं अगर आपको उसी के बार में नहीं पता तो पर आप दूसरों की लाइफ कैसे कंट्रोल कर सकते हैं आप तो एक अधिकारी बनने जा रहे हैं आपके उपर पचास सो लोगों का जीवन आधारे थे ठीक है गवर्मेंट अगर पैस निह anders ही सायन करने देगा कि वह आपको नहीं देगा वह आपको देखना चाहेगा कि आपकी सोच कितनी अच्छी है आप कितना चीज़ों को पॉजटीव बे में लेके सोच सकते हैं जहां पर आपको पता हो कि मुझे नुकसान नहीं कराना है मुझे लोगों का फाइदा करा आना है और समंझ रहा है तो observation हमेशा open रखो चीजह हम नहीं कर सकते लाइफ मेरा हम सीख सकते हैं खेब दूसरों से क्या सीख सकते हैं दूसरों की छीजों को देखर धैं कimana सीख सकते हैं वह याद रखना है और जितने सब्सक्राइब मैं आपको कुछ अलग से नहीं दे के जा रहूं कि आपके अंदर वो चीज नहीं है जो मेरे अंदर जो मैं आपको दे रहा हूं आपके अंदर से इतनी इसी चीज है कि आपने वो अपरी तक जगाया नहीं है वो अभी तक निकाला नहीं है अपने अंदर से तो वो चीजों को निकालना है हमें, ठीक है, एक positive way में हमें सोचना है, एक positive way में life को लेके जाना है, उतार चराओ कोई बड़ी बात नहीं, भाई, business करोगे, कुछ भी करोगे, बहुत और उतार चराओ आएंगे, उसको तुम tackle कैसे करते हो, वो main चीज होती है, ठीक है, कितने अच्छे से निदिगी को जी के जाते हो, आज हम actor की बात कर रहे हैं, हम चीजर के, इसी चीजों को समझने की कोशिश कर रहे हैं, क्यों? अगर हम देखने जाएं तो हर एक इंसान, individual, एक character play कर रहा है अपनी life में, अगर मैं एक बेटे का दायत तो निभाया, तब भी मैंने एक character play की है, एक पती का दायत तो निभाऊंगा, तब भी मैं क्या करूँगा, एक character play करूँगा, करना पड़ता है, आप बोलोगे आपको अपनी life से comfortable zone से निकल के बावाँ जाके बतानी पड़ेंगे चीज़ें, अच्छा है ऐसा होता है, उसके according करना पड़ेंगे, समझ र बात को, तो observation हमेशा रखना है चीज़ों को लेके, ठीक है, तीसरी चीज़े, visualization, ठीक है, अब चीज़ें होती क्या है, कि हम चीज़ों को देखने की कोशिश नहीं करते हैं, visualize करने की कोशिश नहीं करते हैं, तो हमारे आसपास की जो चीज़ें हैं, जो हमने observe की हैं, सीखी ह है लाइफ से वह अपनी लाइफ में बी practical हमको visualize करने की कोशिस करना है बोलने की कोशिस करना देखने की कोशिस करना है आज एक पेक्टिस करने जाऊंगी मैं वोलूगा आपको mirror के सामने खड़े हो जाओ और बोलो चीजों को ठीक है बोलो चीजों को नहीं बोल पाऊ गए एक्टिंग में वो चीज ऐसे सिखाई जाती कि आपको विजुलाइजेशन जो पावर होता है वह बहुत तगरा होना चाहिए आज केमेरे के सामने परफॉर्म करना अगर आप लोग नहीं होते तब भी मेरी इनरजी ही होती क् आऔर यहां पर पूरा फांघ मुझे पूरे फाल को क्या करना देलेवर करना ठीक है तो विजुलाइजेशन पावर यहां काम आती है कि हमको जब चीजे नहीं भी है कहिं पर तब भी वसको 好好 करनाऊ हिं है अच बड़े-बड़ी मोबियां जो है वो गिरीन पड़े पर वो रोके दिखा रहे हैं तो यह हो के सबाएं इसे विजुलाइएशन पावर से क्या हो रहा है विजुलाइशन पावर से अगर हम वो चीज देखेंगे निया कर में हाँ पर देखूंगा गर मुझे शेड खड़ा नहीं देखेगा तो मैं वो डरी नहीं पाँगा तरूगा वो डर लग रहा डर लग रहा वो डर नहीं लग रहा जब डर लगता है तो पसीना चूट जाता है ठीक है तो वो चीज कहाँ कब आएगी ज़ा हम उसको फील कर लेंगे अच्छो सच में है यार सब्सक्राइब तो समझ रहे हमारे अंदर कुछ भी हमको दिखाना है दो ची कषिक अंजित्क होता है बहुत रियलिस्टिक उती है ट्रफ़ार करता करता तो वो realistic acting में ज्यादा चीज़ा आती है, हम अपनी life से relate करते हैं तो जब बार-बार बार वो चीज़े होती है, तो हमार पास एक technique develop हो जाती है, कि हम को चीज करना क्या है मैं जो 2 second लगेंगे, मेरे आख मेयास हुआ जाएंगे 2 second लगेंगे, मैं यहाँ रोना स्टार्ट कर दूँगा, 2 second लगेंगे, मैं यहाँ रोना स्टार्ट कर दूँगा, सब को हजा दूगा तो सिर्फ technique है, वो चीज क्योंकि develop किया है, वो बार-बार-बार करके हमने वो चीज़ डेवलप की है तो यह चीज बहुत काम आती है, मैं तुमको बताओ ना, यह रियल लाइफ में तो यह चीज बहुत काम आती है, सिर्फ इतना थोट रखो कि अगर 6 महीने मैंने मेहनत करके अगर एक जॉब हासल कर ली, जितने भी घर बाले, बाहर बाले, जो बोलने, सब के मुँ बंद हो ठीक है, सब चेंज हो यह पूरी लाइफ ही बदल जाती, एक जटका लगता है, एक मोमेंट, एक रिजल तो सब चेंज, अब वो डिक्कत यह है कि स्ट्रगल हर किसी का अलग अलग है, ठीक है, हर किसी का स्ट्रगल अलग अलग है, मैं बोलू कि आज मेरे से छोटी उम्र के लोग मेंसे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, भले ही मैं उनसे अच्छा जानता हूं, मैं उनसे बहुत अच्छा नौलिज रखता हूं, लेकिन मेरी छोटे उम्र के लोग मेंसे अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, उनकी किसमत अच्छी थी, ठीक है, उनको थोड़ा पहले म होती तो बनता गया उसका पहले तो कुछ था यह नहीं न वो इंसान कोई जानता भी नहीं था कि इंसान है कोन इस दुनिया में लेकिन पचास साल की एज में अपने पूरी दुनिया जानती है तो हो सकता है हमारी याफ में थोड़ा लेट हूं ठीक है चीजने जो प्लान है वो थोड़ी लेट हो तेकिन चीजों से ढरना नहीं है भी कॉन्फिटेंस लेकिन लिएक को इंजॉय करो वैसे ही चीजों को रखो ठीक है हर चीज का महाँ जालो ऐसा पढ़ना ही पढ़ना है तो मैं किसी से और मिलू नहीं यह नहीं करूं गो नहीं आपको पता होना चाहिए आपको टायम कहा खराब करना आपके पास टायम कितना है मुझे पता होना चागी कि मुझे आगर time pass करना है मुझे क्या करना है मुझे पास 2 गंटे है मैं जाओंगा मजे करूंगा 2 गंटे बाद वापस आजाओंगा 2 गंटे वाद focus पर भाही होना चाहिए है अभी हम गों के आये 5-6 दिन का हमने तूर लगा है चार महीने से काम करता है में लगा था फरस्टेट हो गया था ठीक है वो चार महीने में हमको चार-पात दिन का इंप्रोवाइशन इंप्रोवाइशन मैंने अभी बताई न वही है जो मैंने गाली से निकलने वाली हो जो मैंने कर दिया वहाँ पर चीजों को देखके मतलब इंप्रोवाइशन का सिर्फ सीज़ा मतलब ही है कि आपको एक ऐसी कंडिशन में फसा दिया जाता है जिसको आपक आपको भेज दिया जिसका आपको A, B, C, D कुछ भी नहीं पता अब आपको उसको निकलना है वो कैसे निकल पाओगे आप कैसे निकल पाओगे अगर आपको ऐसी पैक्टेस होगी चीजों को लो कि आपने उस पर ध्यान दिया होगा तो आप निकल पाओगे